दोस्तों हमारे देश की शान हमारा तिरंगा जहिन तो दोस्तों आज चल रहे हैं घूमने लाल किला लाल किला होंगे मज़ा आज चलो अब मैं मेट्रो से लाल किले किले जा रहा हूँ वहाँ लाल किला आपको घुमाऊंगा टू भी कंटेनियू चलते हैं दिल्ली मेट्रो का जो एरिया है वह काफी साफ सुतरा है और बहुत अच्छा फील हो रहा है यहाँ पर आप देखी सकते हैं बहुत अच्छा लग रहा है अब हम यह रिक्षा से एंट्री गेट की तरफ जा रहा है लाल किले की जो में गेट है जिससे एंटर करेंगे उस तरफ जा रहा है हलो तो अब हम अंदर चलेंगे और यह रिक्षा ने हमें यही छोड़ दिया यहाँ से हमें पैदल जाना है इसके आग रिक्षा नहीं जाता ह और चलो ये सामने मेन इंट्रिगेट दिख रहा है इसी से किले में प्रवेश करेंगे दोस्तों मैं थोड़ा सा तुमें लाल किले के बारे में बता दूँ लाल किले को अक्बर के पोते यानि कि शाजहा ने बनवाया था यानि कि अक्बर के बेटे के बेटे ने बनवाया था शाजहां ने आगरा में ताज महल भी बनवाया था पहले ये अपना राजपार्ट आगरा से चला थे बाद में इन्होंने अपना राजपार्ट यहां दिल्ली से चलाना स्टार्ट कर दिया अब बाकी हम जादा इसकी हिस्ट्री जोगरफी में नहीं जाएंगे बस आप इतरे सब जो कि लाल किलो को दिल्ली की लाल किले को शाजहा ने बनवाया था अब बाकी घूमते हैं यार और जैसी हम अभी घुसेंगे तो घुसते ही यहां पर एक मार्केट मिलेगी जहां पर जिसे चट्टा मार्केट बोलते हैं यह आप देख रहे हो और यहां पर यह जोलरी पर परस और ऐसी बाकी छोटी मुटीस टाइप की ज्यादा शॉप है जॉलरी परस की ज्यादा शॉप से हैं और जॉलरी में असली जॉलरी नहीं नकली लाल किला बहुत बड़े एरिये में बना हुआ है और देश और दुनिया से लोग यहां घूमने आते हैं देखी सकते हो कितने लोग दिख रहे हैं रोज यहां पर बहुत सारे लोग घूमने आते हैं देश के अलग-अलग कोनों से अच्छा लगता है और यह विल्टिंग जो है इसको दरबारे आम कहते थे यहां इस तो में रिनोवेशन चल रहा है अपने समय में राजा यहां लोगों की समस्यां सुनते थे और यहां पर यह सामने दिख रहा हैं यह यहां पर फबारा लगा हुआ होगा किसी जमाने में जो चलता होगा अब तो नहीं चलता है और यह जो बिल्डिंग आपको दिख रही यहां पर दरबारे खास है जहां पर राजा अपने खास लोग के साथ मीटिंग करते थे और ब अब बाकि याद देखो याद डिटेल तो बहुत है ठीक है और मैं आपको पकाऊंगा नहीं ज्यादा इसकी हिस्टरी बता बता के बसाब जी देखो लाल किले के अंदर म्यूजियम है बना हुए जिसमें स्वतंदर्ता सेनानियों की फोटो लगी वी हैं आप देख सकते हो य स्वतंदर्ता सेना इनों की फोटो लगी यहां पर और ये उस वक्त के हतियार भी हैं रखे हुए जो आजादी के लड़ाई के समय इस्तेमाल किये जाते थे देखो यार देखों यह तीर रखे हुए हैं ठेक है और भी चीज़ें हैं देख सकते हैं यह उस समय के तमंचे रखे हुए हैं आजादी के समय के अब नहीं कौन चलाय qui ने चलाया यह तो मुझे कुछ नहीं पता पर देख लो उसी समय कि ये बंदू को लाड़ी तमंचे ये सब रखे हुए हैं ठीक अब ये देखो है हाँ मज़े लो तो दोस्तों हम के लिए से बाहर निकल रहे हैं और इसके बाद मैं कहीं और दूसरी जगा भी घुमने जाएंगा जहां भी जाएंगा तो मैं जरू दिखाऊंगा वीडियो चल लगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें यार सब्सक्राइब कर लो चैनल को ऐसी वीडियो मिलते रहेंगे ठीक है